हेलो गाईज आज हम आए हैं अलंटे मॉल तो आपको भी हम दिखाएंगे अलंटे मॉल का व्यू कैसा है तो क्रिस्मिस स्पेशल बहुत कुछ है मॉल में तो आप ब्लॉग के एंड तक बने रहना फ्रेंड्स लंटे मॉल बहुत ही फेमस है बहुत दूर दूर से लोग यहां पे शॉपिंग करने आते हैं सेलिब्रेटी भी यहां पे आते हैं यह इंडिया का 10th largest मॉल है तो आज है क्रिस्मस दे तो इसी के एकॉर्डिंग बहुत ही श्पेशल है मॉल में आज तो गाइस अब हम हो गए है मॉल के अंदर एंटर तो आभी मेरे साथ खुब इंजोई करना और यहां पे स्नोफलेक्स लगा रखें बहुत ही लाज जवाब डेकॉरेशन मॉल के अंदर कर रखी है तो बहुत ही रश है आज क्यूंकि आज है क्रिस्मस दे तो सभी यहां पे फोटो क्लिक करा रहे थे यहां पे अनिमल्स मूव कर रहे हैं देखिए आप बहुत ही अच्छी तरह से डेकॉरेशन कर रखिया क्रिस्मस ट्री और यह देखिए मॉल के उपर तक इतनी अच्छी लाइटनिंग का रेंस्मेंट कर रखा है तो सभी लोग यहां पे वीडियो बना रहे थे और रिल्स बना रहे थे फोटो क्लिक कर रहे थे खूब इंजवाय कर रहे थे सभी परसन तो हमने भी बहुत इंजवाय किया और मेरे बच्चे भी खूब इंजवाय कर रहे हैं बहुत दिनों के वाद हम मॉल में आए हैं काफी दिन होगे थे तो यह मॉल किर्थी सेक्शन यहां पर किर्थी को बहुत क्रेज रहता है तब हम पहले यहां पर आगे तो किर्थी यहां पर फोट क्लिक कर रहे हैं तो देखें यह है वहां की डाकॉरेशन तो बहुत अच्छी डाकॉरेशन कर रखी है Christmas tree बहुत अच्छा decorate कर रख है तो सभी हां पे बहुत इंजॉय कर रहे थे बच्चे तो किर्त प्राभी बहुत इंजॉय कर रहे थे सभी वीडियो बना रहे थे और song चल रहे थे सभी dance कर रहे थे फिर मैंने वाज म्यूट कर दी copyright का हो जाता है तो किर्ति ने यहां पे photo तो किर्थी को बहुत मज़ा आता है इससे उपर जाने में वैसे तो लिफ्ट में भी जा सकते थे तो किर्थी बहुत इंजवाए करती है मौल में आके तो यह देखे किर्थी मेरे साथ ही है तो अब हम पहुंच गए हैं लेडिज क्लेक्शन में तो बहुत ही न्यू न्यू ड क्वह न्यूदा है तो आपको मैं दिखा रही हूं कि चंडी गढव क्या क्या ट्रेंड में है तो एक हम आपाए यह जरूर्थ परचेस करना समय और बहुत सारी हैं और ऑगे अक शर्ज्वाष जूर्ड में लात कोर्ट तो लांग कोर्ट जैसे हम शार्ट के सार्वारी करत लेडिज का यहां पे है सारा बिंटर का क्लेक्शन फ्रेंड्स अब हम आगे हैं पर्स क्लेक्शन में देखिए 50% डिसकाउंट है फेस्डिवल के बज़ा से तो बहुत ही डिजाइनर लग लग डिजाइनिंग के पर्स यहां पे मिलते हैं वाट कॉस्टली भी बहुत है तो मै मैं यहां पे देख रही थी तो एक मैंने बिल्कुल छोटा सा पर्स देखा था आपको दिखाती हूं मैं वह वाला तो देखिए 25 उसका प्राइज था तो है कुछ भी नहीं यह वाला जो मेरे हाथ में है इसका प्राइज है 25 रुपिया अब हम पहँच गए हैं थार्ड फ्लॉर पे तो देखिए थार्ड फ्लॉर से निच्चे का व्यू कितना सुन्दर लग रहा है फुल डेकोरेशन उपर से निच्चे की दिख रही है तो बहुत ही क्राउड हो रखा है आज तो इसी डेकोरेशन के दिवाने सभी आते हैं डे अब हम आ गए हैं वुड्लेंड के शोरूम में तो अलग लग ब्रैंड के अलग लग शोरूम है यहां पर मॉल में बने हुए तो अगर मैं आपको दिखाने लगी तो हमारे दो तीर दिन अराम से लग जाएंगे बहुत बड़ा मॉल है बिगस्ट मॉल है तो अब मैं देख अब हम आ गए हैं मैक्स शोरूम में तो यहां पर भी बहुत अच्छी कोलेक्शन है मैक्स ब्रैंड का सारा समान यहां पर अबिलेबल है तो थोड़ा डिसकाउंट में भी लगा रखा है जहां पर 30% डिसकाउंट है बच्चों के स्कूल बैग तो और यह देखिए हमारे प बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि हम लेडिस को अपने घर को सजाने और सवारने का इतना क्रेज रहता है तो यहां पर सभी आइटम्स अभी लेवल हैं हमारे घर को डेकोरेट करने के लिए और किचन टूल्स बगारा सब क्रावरी का समान इतना जूनिक इतनी डिजाइनिं है कि हम सोचते रह जाएंगी कि हम यह लिये हम वह वाला ले लेती बहुत ही ज्जादा डिसाइनर और फलार बगारा डेकोरेशन में लिए बहुत ही जूनिक जूनिक आइटम्स यहां पर मिल जाती हैं इस अब हम आ गए हैं अलेक्ट्रनिक शॏरूंबम में तो यहां पे ब और मल सभी ब्रैंड की वाशिंग मशीन भी है यहां पर बहुत बड़ा शोरूम है तो यहां पर है टैबलेट एंड फोन आइफोन बहुत ही ज्यादा ब्राइटी में अबेलेबल थे यहां पर फ्रेंस अब हम आ गए हैं किड्स क्लेक्शन में तो देखिए यहां पर सॉंग चल रहे थे तो किर्थी डांस करने लगी थी इसको डांस का बहुत क्रेज है तो यहां पर मैं देख रही हूं बच्चों की ड्रैसेज बहुत ही डिजाइनर ड्रैसेज थी बच्चों की यहां पर तो बच्चों का सारा समान जो बच्चों के जूज की एटम्स होती है वह सा तो गाल्स की बहुत ही जनीक सी वैलीज डिजाइनर बहुत क्यूट क्यूट सी थी गाइज बच्चों के इंटर्टेन्मेंट के लिए गेम्स भी थी तो देखिए यह वैसे ही एक्षन करता है जैसे हम करते हैं तो प्राभी इसके साथ बहुत मस्ती कर रही थी काफी देर तक यह इसके साथ मस्ती करती रही तो गाइज फैनली अब हम आ गए हैं मौल की लास्ट फ्लोर पे तो लास्ट फ्लोर से मैं आपको मौल का भी दिखा रही हूं सारी फ्लोर इस पे नजर आती है यहां से तो यहां पे ना सारी रेस्टोरेंट है जो भी फूड वगारा है वो ल जो भी लग-लग ब्रैंड के खाने हैं वो यहां पे मिलते हैं तो देखे ये भी बार है और अलग-लग बार है डिसको है जैसे लोग इंजवाए करते हैं लास्ट फ्लोर पे बहुत ही अच्छी अंदर से डेकोरेशन कर रखी क्योंकि बार में तो मैंने अंदर जाना नहीं था के डोर के आगे क्रिसमेस ट्री लगाया हुआ था डेकोरेट करके अब हम वापस आ रहे हैं अब एकजिट कर जाएंगे मॉल में हमेने बहुत मस्ती की खूब मजाया हमें फ्रेंड्स अब मैं आपको मॉल के बाहर का व्यू दिखा रही हूं बहुत चादा रात हो चुकी है सर्दी का मौसम है तो देखे ये कितनी अच्छी लाइटनिंग लग रही है तो बहुत ही अच्छी डेकोरेशन मॉल के बाहर कर रखी थी तो ये लिख रखा है आईलाब चंडीगर यहां पे सभी फोटो क्लिक करवाते हैं वीडियो बनवाते हैं तो ये देखिए कितनी सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसी लगी